ये कविता है Narak Me Baarish। इस कविता का पूरा जो संसार है वो एक तरह की फैंटेसी की बुनावट वाला संसार है। यथार्थ जब एक ख़ास तरह से आ, कवि के अनुभव को व्यक्त करता है, यथार्थ का शिल्प, तो वो कई बार अति यथार्थवादी या जिसको हम कहते हैं सुपर रियल भी हो जाता है, हो सकता है। तो वैसा कुछ शिल्प इस कविता में है जो यथार्थ को विरूपित या अतिरंजित करना भी लग सकता है। Narak Me Baarish। बादलों से ऊपर उड़ने वालों के लिए बारिशें नहीं होती। मुझे मालूम है कि तुम्हें कतई नहीं मालूम कि बारिश होती रही है, भयानक सर्दी है और भीगते हुए लोगों की मौत हो रही है। यह हमेशा होता है, तुम अनुपस्थित रहते हो हमारे नरक से। हम ऋतुओं के प्रकोप झेलते हैं, दिन रात फूटे गुब्बारों से गिरती हैं हमारी इच्छाएं हमारे सिर पर ऊंचाइयों से टूटकर। जान बचा सकने की कोशिश में हम जाने दे आते हैं सुदूर दिशाओं के युद्ध मुख में, और बचे खुचे लोग अपंग वापस लौट आते हैं अनिश्चय और यातना की बस्तियों में वापस उम्र के वर्ष गिनने के लिए। डरे डरे हम नाविकों के संस्मरण सुनते रहते हैं, ऊँघती हुई बीमार शामों में संस्मरण दूर जाती नदियों और समुद्र यात्राओं के, जहां पानी की पाशविकताएं छोड़ जाती हैं यादों के दरबों में ऊब और साथियों की बीमारियां और मौतें और अकेलापन, और किसी द्वीप पर ताबूतों के ढक्कनों के गिरने की ध्वनियां। मनुष्य और देवता सब असफल हो जाते हैं। मनुष्य और देवता सब असफल हो जाते हैं। पेड़ अस्फुट हमारी सदियों पुरानी कथाएं दोहराते ठूंठ हो जाते हैं। पूर्वज झुर्रियां हिलाते इधर उधर डोलते रहते हैं दरवाजों दालानों में। तुम कहीं नहीं होते हो, तुम कहीं नहीं होते हो। हम अपने हथियार जमीन की तरफ झुकाए लौट आते हैं। हम चीखते हैं, मगर हमारी चीखें कहाँ हैं? हम चीखते हैं, मगर हमारी चीखें कहाँ हैं? हम रोते हैं, मगर कहाँ हैं हमारे आंसू? पूर्वजों अनुपस्थित हो, हमारे आंसू कहाँ हैं? हम घुटनों के बल इस तरह क्यों बैठ जाते हैं? हम क्यों बैठे हैं इस तरह घुटनों के बल इस Narak में? तुम नहीं हो, हमारे इस Narak में Baarish हो रही है।